Loop destruction inside Houdini. Hello दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक बार Fx Guru चैनल पे। मेरा नाम है अरबाज, मैं हूँ एक Fx and crowd artist. तो इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरह से हम एक नॉर्मल बेसिक destruction कर सकते हैं एंड उसको एक लूप में चला सकते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए और वीडियो पसंद आए तो Like कीजिए, और आप मेरा discord चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है ट्यूटोरियल से रिलेटेड या अपने कोई पर्सनल प्रोजेक्ट से रिलेटेड। तो आप वहाँ पे जाके आपको मेरे यूट्यूब लिंक्स मिल जाएंगे एंड उनसे रिलेटेड प्रोजेक्ट फाइल्स भी आपको प्रोवाइड हो जाएंगी और वहाँ पे आप मेरे साथ डिस्कशन भी कर सकते हैं कि आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके ज्वाइन करें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो यहाँ सबसे पहले मैं एक जियो नोड लूँगा एंड then इसके अंदर जाके मैं एक नॉर्मल बॉक्स लूँगा। अपनी को आप कोई भी ज्योमेट्री ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक बॉक्स लिया है और इसको थोड़ी सी लेंथ दे देते हैं अबाउट सेवन मीटर। तो यहाँ पे आपने सेवन इसको एक हाइट दे दी, ओके। तो यहाँ पे अब मैं क्या करता हूँ, इसके नीचे एक लेता हूँ मैं एक RBD material fracture node. तो यहाँ पे डालूँगा मैं RBD material fracture, okay. So RBD material fracture में ले ये थोड़ा कुक होगा एंड then यहाँ पे हमारा आ गया। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, मटेरियल टाइप इसका कॉन्क्रीट ही रखना है एंड then fracture level जो है इसको थ्री कर देना है। तो यहाँ पे थ्री करने के बाद मैं इसको इनेबल करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रैक्चर हो चुका है। तो इसमें आपको क्या करना है, सिंपल जाके चिपिंग में जाएंगे एंड इसकी चिपिंग को ऑन कर लेंगे। तो इसको ऑन करने से क्या होगा कि इसके एजेस पे जो एक छोटे छोटे चंक्स होते हैं वो हमें मिल जाएंगे। ओके, चिपिंग के बाद हमें क्या करना है, सिंपल डिटेल पे जाते हैं और इसकी एज डिटेल को ऑन करते हैं सबसे पहले। तो इसके इनेबल होने के बाद हम यहाँ पे इंटीरियर डिटेल है उसको भी ऑन कर लेते हैं, और जिसे कि मैं आपको दिखाऊंगा एक एक्सप्लोड व्यू लगा के कि ये कैसी दिखती है। तो यहाँ पे इंटीरियर डिटेल हो गई, मैं यहाँ पे एक एक्सप्लोड व्यू लेता हूँ एंड यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, आप यहाँ देख सकते हैं कि इसकी इंटीरियर डिटेल आ गई है। ओके, तो इसको हटाते हैं साइड में एंड यहाँ पे लेते हैं एक RBD बुलेट सॉल्वर। तो यहाँ पे मैंने एक RBD बुलेट सॉल्वर लिया है और जिसके मैं ज्वाइन करूँगा अपनी normal geometry and proxy geometry ये वाली। एंड जो हमारा इसका सेकंड कंस्ट्रेंट इनपुट है वो हम नहीं लगाएंगे क्योंकि हम इसमें कोई कंस्ट्रेंट यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो मैं इसको सिंपली इनेबल करता हूँ। ओके, एंड सबसे पहले आपको क्या काम करना है, इसमें आके आपको जाना है फोर्सेस में एंड इसकी जो ग्रेविटी है उसको ऑफ कर देंगे, लाइक ज़ीरो कर देंगे। एंड अब इसके अंदर जाके हम फोर्स में यूज़ करेंगे। तो मैं इसके अंदर डबल क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे मैं आ जाता हूँ फोर्स आउटपुट पे। तो मैं यहाँ पे सिंपल एक नोड लेता हूँ पॉप विंड का। तो मैं यहाँ पे एक नोड लिया मैंने पॉप विंड, इसको इसके साथ कनेक्ट करेंगे यहाँ पे।
और इसमें मैं अब यूज़ करूँगा सम फोर्सेस जो कि मैं थोड़े फ्रेम बाद से यूज़ करूँगा। तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ dollar F is equals to ten. तो यहाँ पे क्या होगा कि ये टेन फ्रेम के बाद मेरी फोर्स जो भी मैं यहाँ पे लूँगा वो अप्लाई होगी। तो मैं यहाँ पे कोई विंड वेलोसिटी नहीं लूँगा क्योंकि मुझे कोई एक्सेस फोर्स नहीं चाहिए। मैं यहाँ पे सिंपल एक एम्पलीट्यूड फोर्स यूज़ करूँगा। लाइक यहाँ पे मैं फाइव वैल्यू दे देता हूँ एंड इसके नीचे मैं दे देता हूँ zero point two five. Okay, तो अब देखते हैं ये कैसे बिहेव कर रही है बाहर जाके। तो मैं जियो ज्योमेट्री लेवल पे जाता हूँ वापस एंड इसको चलाते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से ये फोर्स मेरी बिहेव कर रही है। तो यहाँ पे आप कोई भी फोर्स अपने अकॉर्डिंगली ले सकते हैं, ये कोई पर्टिकुलर नहीं है कि आप सेम फोर्स अप्लाई करें। तो मैं इसके सबसे पहले बॉक्स का साइज़ कम करता हूँ अबाउट सिक्स पॉइंट फाइव। ओके, तो जिससे कि थोड़ा सा और छोटा हो जाएगा। और अब मैं इसको दोबारा से प्ले करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा एक नॉर्मल बेसिक destruction आपको दिख जाएगी। लेकिन अब इस destruction को लूप में चलाने के लिए मैं यहाँ पे पहले एक one point one fifty frame ले लेता हूँ एंड then यहाँ पे मैं इसको चलाऊँगा। ओके, तो अब इसको क्या करना है, हमें लूप में चलाना है। तो उसके लिए यहाँ पे हमारे पास पॉइंट्स है, जो कि फोर्थ पॉइंट आपको दिखेगा, ये पॉइंट्स हमें प्रोवाइड कराता है। तो हमें इनके अकॉर्डिंग एक मोशन ट्रेल जनरेट करनी है। यहाँ पे जैसे जैसे ये आगे बढ़ेंगे उसी तरह से ट्रेल जनरेट होगी, उसी को हम क्रिएट करेंगे। तो मैं यहाँ पे एक ट्रेल नोड लेता हूँ एंड ट्रेल नोड लेने के बाद मैं यहाँ पे लेंथ दे देता हूँ उसके अबाउट फिफ्टी। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से ट्रेल क्रिएट हो रही है। तो अब हमें क्या करना है, सिंपल मैं जाता हूँ यहाँ पे रिजल्ट टाइप है और इसको कर दूँगा कनेक्ट एज पॉलीगन। तो यहाँ पे इसको मैं क्लोज करता हूँ, क्लोज रोज को। तो यहाँ पे आपको सिंपल एजेस मिलेंगी, सिंपल लाइंस मिल जाएंगी, जिसे कि हम मोशन ट्रेल कहते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको रोक देता हूँ अबाउट फिफ्टी फ्रेम पे। ये बात ध्यान रखिएगा कि जिस फ्रेम पे मैं उसको रोकूंगा वो फ्रेम उसकी रिवर्स वेलोसिटी लगेगी। तो जिस फ्रेम पे मैं उसको रोकूंगा, यहाँ पे मैं राइट क्लिक करता हूँ, टाइम शिफ्ट लगा के मैं उसको रोकूंगा। तो यहाँ पे मैं इसको डिलीट चैनल करके फिफ्टी वैल्यू देता हूँ। तो मैंने इसको यहाँ पे पॉज कर दिया है। तो यहाँ से रिवर्स अपनी वैल्यू जहाँ से स्टार्ट हुई थी वहाँ पे आ जाएंगी। तो मैं एक टाइम शिफ्ट नोड दोबारा कॉपी करता हूँ और इसमें लिखता लिखता हूँ ज़ीरो। तो यहाँ पे मैंने वन वैल्यू दी, तो ये होगी इसकी स्टार्ट वैल्यू एंड ये होगी इसकी लास्ट वैल्यू। अबाउट फिफ्टी फ्रेम से वापस से ज़ीरो फ्रेम पे आ जाएगा अपने फर्स्ट फ्रेम पे। तो यहाँ पे मैं एक एट्रीब्यूट ट्रायंगल लिया एंड then यहाँ पे मैंने इसको दोनों कनेक्ट किया। अब यहाँ पे हम सिंपल कुछ वेरिएबल्स क्रिएट करेंगे। तो मैं यहाँ पे लेता हूँ फ्लोट, जो कि एंड हम लेंगे सबसे पहले, जो कि होगा फिफ्टी फ्रेम पे, ठीक है। ओके, तो इसके नीचे मैं एक और फ्लोट लेता हूँ, एक और वेरिएबल लेता हूँ एंड उसका नाम मैं दूंगा फ्रेम, जो कि होगा फ्रेम जो छोटा एफ, अगर आप बड़ा एफ लेते हैं तो वो कंफ्यूज हो जाएगा, तो आपको छोटा एफ लेना है। और ये फ्लोट की स्पेलिंग भी शायद गलत हो गई थी। ओके, तो अब मैं यहाँ पे frame is equals to मैं यहाँ पे लेता हूँ एट the rate जो हमारा नॉर्मल फ्रेम है उसके साथ प्लस करेंगे अपनी वेलोसिटी को, जो कि पोजीशन होगी, जिसके साथ हम प्लस करेंगे अपने पोजीशन को, जेड एक्सिस पोजीशन को, और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे टेन के साथ, और उसको ब्रैकेट क्लोज कर देंगे और स्टार्टिंग में ब्रैकेट हम लगा देंगे। पहले यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ मॉड्यूल एंड, जो कि हमने ऊपर वेरिएबल क्रिएट किया था, और यहाँ पे इसको ब्रैकेट बंद करते हैं एंड then इसको वापस से आगे से ब्रैकेट बंद कर लेते हैं और यहाँ पे लगा देंगे सेमी कॉलन। ओके, तो ये एरर दे रहा है, तो एरर इसलिए दे रहा है क्योंकि कि हमने वहाँ पे दो ब्रैकेट एक्स्ट्रा ले रखे हैं लास्ट में, जो कि हमने फर्स्ट में स्टार्ट किया था ओपन एंड यहाँ पे हमने इसको क्लोज कर दिया। तो मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा ले रखे थे दो ब्रैकेट, तो मैंने उनको हटा दिया, तब ये एरर हट गया यहाँ से। तो मैं इसके नीचे जो हमारी पोजीशन वेरिएबल है हम वो बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ फ्लोट पोजीशन के लिए पॉज is equals to, उसको फिट करेंगे हम एक रेंज के अंदर, लाइक जो हमने फ्रेम बनाया ऊपर वेरिएबल उसके लिए फ्रेम लिखेंगे एंड then उसको लेंगे फर्स्ट पोजीशन पे हमारा जो है, और एक एंड लेंगे जो कि हमारा होगी वेरिएबल फिट फंक्शन के थ्रू 0.0 टू 1.0। ओके, तो ये हमने सिंपल ले लिया, यहाँ पे सेमी कॉलन लगा देता हूँ। तो ये हमारी एक पोज वेरिएबल हमने क्रिएट किया और इसको हम बताएंगे कैसे कि हमारी पोजीशन वैल्यू उसको लिखेंगे कैसे, तो उसके लिए मैं यहाँ पे नीचे क्रिएट करता हूँ मेरी पोजीशन इज इक्वल्स टू एक रैंप के थ्रू। तो यहाँ लेते हैं हम is equals to C H ramp और उसके अंदर ब्रैकेट में हम लिखेंगे सेम इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर एनिम। ओके, एंड इसको क्लोज करेंगे एंड then इसको दे देंगे हमारी पोज वेरिएबल के थ्रू। तो यहाँ पे कॉमा लगाता हूँ मैं एंड पॉज वेरिएबल, इसको क्लोज करेंगे ब्रैकेट को एंड यहाँ पे सेमीकोलन। ओके, तो यहाँ पे आ गया। अब इसको अपडेट कर लेते हैं इस बटन से, तो यहाँ पे हमारी रैंप आपको दिख जाएगी। इसको नीचे कर लेते हैं हल्का सा एंड ये जो हमारी ये पॉइंट है फर्स्ट पॉइंट, यहाँ पे एक मिड में हम एक हाई पीक पॉइंट बनाते हैं। तो मैं इसको, ये हो गया ऊपर एंड ये जो लास्ट पॉइंट है इसको मैं नीचे लाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक कर्व क्रिएट किया कि यहाँ से वो हमारा destruction होगा एंड वहाँ से वापस जाएगा। तो एक लूप में चलने वाला है क्योंकि यहाँ पे हमने इसको एंड भी करना है बाद में, तो इसलिए मैंने यहाँ पे लास्ट पॉइंट पे इसको ज़ीरो वैल्यू दी है। ओके, तो मैं इन तीनों को सेलेक्ट करके देता हूँ इसे कैटमार्क रन, जैसे कि थोड़े स्मूथ हो जाए। ओके, तो यहाँ पे मैंने इनको कर्व दे दिया है इसलिए। तो अब हम एक्चुअल जो इसकी एक पोजीशन है वो हम क्रिएट करेंगे इन वेरिएबल्स के थ्रू। तो अब हम नीचे आ जाते हैं और यहाँ लेते हैं वे V vector at the rate position is equals to, हम लेते हैं प्रिम यूवीज Okay, prim UV and bracket clo bracket open and लिया मैंने वन। वन मैंने यहाँ पे ये इसलिए लिया है क्योंकि ये जो फर्स्ट इनपुट हमारा आ रहा है उसके लिए। तो मैं यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमर्स के अंदर अपनी पोजीशन वैल्यू को दोबारा लिखता हूँ एंड कॉमा उसको सेट कर देंगे हम एक फंक्शन के अंदर, लाइक पोजीशन जो हमारा वेरिएबल था उसके अंदर ज़ीरो टू ज़ीरो जो कि हमारी एक्सिस होती है। तो इस दोनों ब्रैकेट क्लोज करेंगे और लगाएंगे हम सेमी कॉलन। ओके, तो यहाँ पे ये कुछ एरर क्रिएट कर रहा है। एरर ये इसलिए क्रिएट कर रहा है क्योंकि सेट से पहले हमने यहाँ पे इसको एक पी टी नम के अकॉर्डिंग नहीं दिया था हमारी पोजीशन को, तो हमने यहाँ पे ले लिया, तो ये ईजिली वर्क कर रहा है। आप यहाँ पे आप इसको चला के देखेंगे तो आप ये देख सकते हैं कि हमारे पॉइंट लूप में एनिमेट हो रहे हैं अब वो अकॉर्डिंग टू 50 फ्रेम, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो अब मैं इनको क्या करूँगा, जो हमारे पीसेज हैं एक्चुअल ट्रांसफॉर्म पीसेज हैं उनके थ्रू इसको लगाऊंगा। तो मैं यहाँ पे ये अपना जो मेरा फ्रैक्चर पॉइंट्स हैं, फ्रैक्चर पीसेज हैं, उनको लाता हूँ, मैं इसको थोड़ा ऊपर करता हूँ एंड यहाँ पे जो मेरे ट्रांसफॉर्म पीसेज नोड लूँगा मैं एक ट्रांसफॉर्म पीसेस, और जो हमारी एक्चुअल ज्योमेट्री है उसको मैं फर्स्ट इनपुट में डालूंगा हमारी, एंड जो पॉइंट्स हैं उसको सेकंड इनपुट में। तो मैं यहाँ से ये लेता हूँ अपनी एक्चुअल ज्योमेट्री। <coughs> तो हमने कनेक्ट कर दिए दोनों पॉइंट्स को। तो आप देख सकते हैं ये बहुत ही ईजिली वर्क कर रहे हैं, लेकिन आप देख सकते हैं ये सिर्फ पोजीशन के अकॉर्डिंगली वर्क कर रहे हैं, ना कि इसमें ओरिएंट है ना ही कोई इसमें स्केल है। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ओरिएंट है हमारे पास, तो आप यहाँ पे चेक करेंगे, यहाँ पे हमारे पास ओरिएंट है, पिवट है एंड स्केल है। हमको इनको भी इसमें यूज़ करना पड़ेगा, तभी ये थोड़ा सा रोटेशन वाइज भी हमें परफेक्ट दिखेंगे। तो मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ इनको। तो सबसे पहले हम यूज़ करेंगे हमारी ओरिएंट को। तो उसके लिए जो ओरिएंट होता है हमारा वो होता है एक क्वाटर्नियन। तो क्वाटर्नियन के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, P, P at the rate orient. तो यहाँ पे हम लिखेंगे अब P at the rate orient, okay, is equals to, ये जो हमने ऊपर पूरा लिखा है मैं इसको कॉपी कर लूँगा। यहाँ पे मैंने कॉपी किया एंड इसको यहाँ पे पेस्ट करता हूँ। जो जहाँ पे हमारी पी की वैल्यू थी पोजीशन, वहाँ पे हम लिख देंगे ओरिएंट जो हमने लिया है। सेम इसी तरह से हमें देखिए यहाँ पे ओरिएंट में हमें मिल गया। तो इसी तरह से स्केल एंड पिवट के लिए भी करेंगे। तो मैं इसको करता हूँ कॉपी पूरे को एंड यहाँ पे नीचे आता हूँ मैं और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे एंड इसके नीचे एक और लाइन पेस्ट करेंगे। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले हम लेते हैं स्केल जो कि होता है वेक्टर, तो मैं यहाँ पे वी लिख देता हूँ, पिवट भी होता है हमारा वेक्टर। तो ओरिएंट की जगह हम स्केल लिखेंगे एंड जहाँ पे अंदर हमारा ओरिएंट लिख रहा है वहाँ पे भी हम स्केल लिख देंगे। सेम चेंजेस हमें नीचे करने हैं पिवट के लिए, यहाँ पे भी हम पिवट लिखेंगे और स्टार्टिंग में भी हम पिवट लिखेंगे।
ओके, तो अब आप इसको चला के देखिए, ये नॉर्मली बहुत ही ईजी वर्क करेगा। ये कोई इतनी हार्ड एक्सप्रेशन नहीं थी, सिंपली मैंने यहाँ पे कुछ वेरिएबल्स किए हैं और उनके अकॉर्डिंग अपनी पोजीशंस दी हैं। तो यहाँ पे आप इसको चला के देखिए, अब ये बहुत ही ईजिली और स्मूथली वर्क करेगा आपका लूप में। ओके, तो इसी तरह से आप कोई भी ऑब्जेक्ट के साथ अपने Loop Destruction बना सकते हैं ये सिंपल सेटअप के थ्रू। और यहाँ से याद रखिएगा, फ्रेम मैंने 50 लिया तो उसी अकॉर्डिंग ये लूप में जा रहा है, आपको चेंज करने हो तो उसको मैनुअली आप चेंज कर भी सकते हैं। Okay, and inside and outside group के अकॉर्डिंग आप उसको मटेरियल दे सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो Like कीजिए, चैनल पर नए हैं तो Subscribe कीजिए। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीक नेक्स्ट वीडियो में। Thanks.